नमस्ते दोस्तों, जोहार, मैं निमित सर आप सभी का Abhishek Chakraborty यूट्यूब चैनल में हार्दिक स्वागत करता हूं। क्लास ट्वेल्थ के स्टूडेंट्स के डिमांड को देखते हुए मैं आज टॉप 80 क्वेश्चंस लेकर आया हूं दोस्तों, जो प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चंस है, जो आर्ट्स, कॉमर्स और साइंस के जो पूछे गए क्वेश्चंस है, उसका आज हम लोग रिवीजन करने वाले हैं और अंत में आप लोगों को बहुत सारे इंफॉर्मेशन, बहुत सारे टिप्स देने वाले हैं जो आपके एग्जाम में काम आएंगे। तो बने रहिए और जल्दी जल्दी इस सेशन को लाइक कीजिए और सब दोस्तों भी शेयर कर दीजिए, ठीक है, ताकि उन लोग का भी रिविजन हो जाए और एग्जाम में एकदम ताबड़तोड़ तरीके से वो लिख कर आए, ठीक है। तो चलिए एक एक करके क्वेश्चंस को हम लोग देखते हैं। क्वेश्चन वन जो पूछा क्या गया है, which of the following is not a component of a letter to the editor, ठीक है, यही लेटर टू द एडिटर का एक मुख्य घटक नहीं है, एक मुख्य कंपोनेंट नहीं है। तो आप सही पता है, जब भी हम लेटर टू द एडिटर लिखते हैं तो अभिवादन के लिए यूज करते हैं, डेट लिखते हैं, सिग्नेचर देते हैं, लेकिन कभी भी टाइटल और शीर्षक का इस्तेमाल नहीं करते हैं। तो ऑप्शन वन जो है वो करेक्ट आंसर है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर टू की ओर। क्वेश्चन नंबर टू आप लोग देख सकते हैं क्या पूछा गया, which of the following is the correct subscription. अच्छा, करेक्ट सब्सक्रिप्शन मतलब समझ रहे हैं, जो कंप्लीमेंट्री क्लोज होता है, जो हम लोग लिखते हैं, आप सभी को करवा चुके हैं। कंप्लीमेंट्री क्लोज में जब हम लोग लेटर टू द एडिटर लिखेंगे या कोई भी फॉर्मल लेटर लिखेंगे तो हम लोग क्या देंगे, या तो योर्स ट्रूली देंगे या फिर योर्स फैथफुली देंगे। तो ऑप्शन जो टू है वो करेक्ट आंसर है। आगे बढ़ते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर थ्री की ओर। इसी तरीके से आप सभी से क्वेश्चन पूछा जाएगा, ठीक है। तो चलिए क्वेश्चन नंबर थ्री जो देख सकते हैं क्या पूछा गया है, in notice writing the name of institution organisation is placed. जब हम लोग नोटिस राइटिंग लिखेंगे तो कोई भी संस्था का नाम, कोई भी संगठन का नाम जो होता है वो कहां होता है, सबसे टॉप में लिखा जाता है। आप सही करा चुके हैं, ऑप्शन जो टू है वो करेक्ट आंसर है। आगे बढ़ते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर फोर की ओर। क्वेश्चन फोर आप लोग देख सकते हैं, नोटिस इशूड बाय स्कूल्स। ध्यान से देखिएगा, यहां पर गवर्नमेंट नहीं है, यहाँ पे स्कूल्स है। और जब भी नोटिस स्कूल जारी करती है तो स्कूल का जो नोटिस जारी होता है वो न्यूज़पेपर में नहीं होता, वो कहां होता है, स्कूल के नोटिस बोर्ड्स पे, ठीक है। तो ऑप्शन जो थ्री है वो टिक कीजिएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर फाइव की ओर। क्वेश्चन फाइव देख सकते हैं, articles are not meant for. Article जो होता है एक लॉन्ग पीस ऑफ राइटिंग होता है, आप सही पता है, आर्टिकल जो होता है एक लॉन्ग पीस ऑफ राइटिंग होता है, ठीक है। और ये कहां आप लोग को देखने को मिल सकता है, न्यूज़पेपर में भी देखने को मिलेगा, मैगजीन्स में भी देखने को मिलेगा, जर्नल्स में भी आप सभी को देखने मिलेगा, लेकिन लॉ बुक्स में देखने को नहीं मिलेगा। तो यहां पर नॉट बोला है यानी नहीं, तो नहीं देखने को मिलेगा लॉ बुक्स में। ऑप्शन जो थ्री है वो करेक्ट आंसर है। आगे बढ़े हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, six. In report writing narration of the event is always written in dash. जब हम लोग रिपोर्ट राइटिंग करेंगे तो जो लिखावट होगा, जो नरेशन होगा, वो किस फॉर्म में होना चाहिए, इमीडिएट पास्ट फॉर्म में। ऑप्शन जो थ्री है वो करेक्ट आंसर है। आगे देख सकते हैं जो क्वेश्चन है वो पोएम का लाइंस दिया हुआ है, आप सभी को मैंने अच्छे से ये लाइन समझा चुका हूं। Driving from my parents home, कहां से गाड़ी चला रही है, पेरेंट्स होम से कोचिंग के लिए लास्ट फ्राइडे मॉर्निंग में। बगल में जो है मम्मी बैठी हुई है, वो डोज ले रही है, मुंह खुला हुआ है और चेहरा राख की तरह लग रहा है, एकदम लाश की तरह, ठीक है। और पेन जो दर्द है वो रियलाइज करती है। तो यहां से जो क्वेश्चन नंबर सेवन पूछा गया है, The given extract is taken from the poem. ये जो गिवन एक्सट्रैक्ट दिया गया, जो पंक्ति है किससे लिया गया, आप सही पता है, माय मदर एट 66। आप लोग एक काम कीजिएगा, एग्जाम देने से पहले जितने बच्चे देख चुके वो ठीक है, जो नहीं देखे वो वायरल क्वेश्चन जो 300 MCQ क्वेश्चन का जो मैंने सीरीज लाया था उसमें देख लीजिएगा, ऐसा ऐसा 10 गो मिल जाएगा आपको, कोई एक उठा के दे देगा, देख लीजिएगा, ठीक है। वो तीन क्वेश्चन, 300 क्वेश्चन को देखकर जाना है तो जाना है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन का क्लियर हो गया। आगे बढ़ते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर 8 की ओर। क्वेश्चन नंबर 8 आप लोग देख सकते हैं दोस्तों क्या पूछा गया है, where was the poet driving to. ये जो पोएट है वो कहां के लिए गाड़ी चला रही है, आप सभी को पता है। इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा कोचिन एयरपोर्ट। जब भी टूर है तो डेस्टिनेशन पूछ रहा है, यानी कहां की ओर जा रही है, तो कोचिन एयरपोर्ट। अगर फ्रॉम पूछता तो पेरेंट्स होम टिक कीजिएगा। यहाँ पे टू पूछा कहां की ओर जा रही थी, कोचिन एयरपोर्ट। अगर फ्रॉम पूछता तो पेरेंट्स होम से गाड़ी चला रही थी ना। आगे बढ़ते हम लोग क्वेश्चन नंबर 9 की ओर। बहुत इजी क्वेश्चन है कि who was sitting beside the poet. Poet के जस्ट बिसाइड में यानी बगल में कौन बैठी हुई थी, उनकी मम्मी। तो her mother is the correct answer, option 2 is the correct answer. चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर 10 की ओर। क्वेश्चन 10 में देख सकते हैं यहाँ पर एक क्वेश्चन है, the poem an elementary school classroom in a slum. शायद ये आप लोग के सिलेबस में हट गया, लेकिन फिर भी देख के जाइएगा ये किससे डील्स करता है, ठीक है। एक चीज याद रखिएगा, पोएट का नाम याद करके जाइएगा, स्टीफन स्पेंडर। क्या है, an elementary school classroom in a slum के जो पोएट उनका नाम है स्टीफन स्पेंडर। और इस पोएम में जो है झुग्गी झोपड़ियों के बच्चे को दिखाया गया है और सोशल इनजस्टिस, सामाजिक अन्याय और क्लास इनइक्वलिटीज को दिखाया गया है। तो ऑप्शन जो 1 है वो करेक्ट आंसर है। आगे बढ़ते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर 11 की ओर। क्वेश्चन 11 कराया हुआ है, ठीक है, कि what kind of a moment would it be when everyone is silent. आप सभी समझ रहे हैं, कीपिंग क्वाइट से क्वेश्चन है। जब सब कोई शांत रहेगा तो वो एक एग्जोटिक मोमेंट होगा, एक उत्साह भरा क्षण होगा। तो ऑप्शन 3 जो है वो करेक्ट आंसर है। आगे बढ़ते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर 12 की ओर। क्वेश्चन 12 आप लोग देख सकते हैं, यहाँ तो पोएम का नाम भी नहीं दिया गया है और यहाँ फ्रॉस्ट देख रहे हैं, पूरा नाम होता है रॉबर्ट फ्रॉस्ट। तो आप सभी समझ गए ना कहां से ये क्वेश्चन पूछा गया, रोड साइड स्टैंड से। तो what does Frost describe in the poem, यहाँ पे जो रॉबर्ट फ्रॉस्ट है the road side stand poem में क्या डिस्क्राइब किया, किस चीज का बारे में वर्णन किया, वहां के फीलिंग्स का वर्णन किया गया। किसका फीलिंग्स का वर्णन किया गया, जो रोड साइड स्टैंड चला रहे हैं वो जो ऑनर्स है, ठीक है। तो ऑप्शन जो 1 है वो करेक्ट आंसर है। आगे बढ़ते हैं हम लोग क्वेश्चन 13 की ओर। क्वेश्चन 13 आप लोग देख सकते हैं, what are the things of beauty mention in the poem a thing of beauty. मैंने बताया था प्रकृति की समस्त छोटी से बड़ी चीजें जो है वो थिंग ऑफ ब्यूटी है। तो ये सारी की सारी प्रकृति की चीजें हैं, तो ऑल ऑफ this जो है वो करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर 19 की ओर। Who is Cynthia, मैंने कराया था ना, सिंथिया क्या है दोस्तों, आप सही पता है, द मून गॉडेस है। क्या है, द मून गॉडेस है। ऑप्शन जो 2 है वो करेक्ट आंसर है, ठीक है। क्या हो जाएगा, ऑप्शन जो 2 है वो करेक्ट होगा। आगे बढ़ते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर 15 की ओर। क्वेश्चन 15 देख सकते हैं, who is the poet of the poem. Poet को देख के जाइएगा, पोएम पढ़े या ना पढ़े, ठीक है। एंड जेनिफर्स टाइगर का जो पोएम है उसके पोएट का नाम क्या है, एड्रियन रिच। इसको भी देख के जाइएगा, ऑप्शन जो 2 है वो क्लियर है, ठीक है।
आगे बढ़ते हम लोग क्वेश्चन नंबर 16 की ओर। क्या पूछा गया है, which language would the students study from the next day. यहां से आपको समझ में नहीं आ रहा कि ये कौन सा चैप्टर से, लेकिन मैंने पढ़ाया है बहुत अच्छे से द लास्ट लेसन। तो द लास्ट लेसन में स्टूडेंट्स अगले दिन से कौन सी भाषा सीखेंगे, तो अगले दिन से भाषा सीखेंगे जर्मन भाषा, क्योंकि बर्लिन जो है कैप्चर कर लिया, ठीक है। आगे बढ़ते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, क्वेश्चन नंबर 17, ठीक है। यहाँ पे क्वेश्चन पूछा गया है according to the author what was the garbage for the parents. देखिए वहां के जो सीमापुरी के पेरेंट्स के लिए गार्बेज क्या है और चिल्ड्रन के लिए गार्बेज क्या है। तो चिल्ड्रन के लिए अगर पूछता तब सही पता है वो लोगों के लिए वो क्या है, एक वंडर है, एक आश्चर्य की चीज है। लेकिन अगर पेरेंट्स के लिए पूछ रहा है तो मींस ऑफ सर्वाइवल है, क्या है, जीवन जीने का एक माध्यम है, एक मार्ग है। अगर आपको जीवन जीना है सीमापुरी में तो आपको रैक पिकिंग का काम करना होगा, ये पेरेंट्स के लिए। अगर आपसे पूछा जाता है चिल्ड्रन के लिए क्या है, तो चिल्ड्रन के लिए आप लोग टिक करके आते हैं वंडर, ठीक है, W O N D E R, ठीक है। आगे बढ़े लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, क्वेश्चन नंबर 18। क्वेश्चन 18 आप लोग देख सकते हो दोस्तों, क्या पूछा गया, what kind of house does Mukesh live in. ये मेरा कराया हुआ है ना कि मुकेश किस तरह घर में रहते हैं। ये मुकेश जो है फिरोजाबाद से बिलोंग करते हैं, वो ए हाफ बिल्ट हट में रहते हैं, ठीक है, इसको टिक करके आइएगा। आगे बढ़ते हम लोग क्वेश्चन नंबर 19 की ओर। क्वेश्चन 19 में पूछा गया है in which subject has the author William Douglas graduated. देखिए विलियम डगलस के बारे में हम लोग बहुत सारे क्वेश्चंस को देखे हैं, लेकिन वो किन किन विषय में ग्रेजुएट किए हैं, तो ये किए हैं आप सही पता है इंग्लिश और इकोनॉमिक्स, जो इस चैनल के माध्यम से अच्छे से प्रोवाइड किया जाता है ना। तो English and economics is the correct answer. आगे बढ़ते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर 20 की ओर। क्वेश्चन 20 में पूछा गया है how old was Douglas when he decided to learn to swimming. यानी डगलस की उम्र कितनी हो रही थी जब वो डिसाइड किया था स्विमिंग सीखने का, तो 10 और 11 साल हो रहा था। ऑप्शन जो 1 है इसको टिक करके आना है। आगे बढ़ते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर 21 पूछा क्या गया है कि how much money had the pedlar stolen from the crofter. ये जो पैडलर साहब है द रैट ट्रैप के इंपॉर्टेंट करेक्टर है, वो क्रॉफ्टर के कितने पैसे चुराए थे। जो भी टिक किया था 40 वो गलत है, 30 क्रोनस जो है वो करेक्ट आंसर है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Question number 22, whose house did Shukla lead Gandhi to in Patna. मैंने कल ही कराया था इंडिगो चैप्टर का सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन 25 क्वेश्चंस, उसे बताया था पटना जो है राजकुमार शुक्ला गांधी जी को पटना में किनके घर लेके आए थे, जो बाद में जो हमारे देश के प्रेसिडेंट बनते हैं डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के घर, ठीक है। ऑप्शन जो 3 है वो करेक्ट आंसर है। आगे बढ़ते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर 23, who was Rajkumar Shukla. तो राजकुमार शुक्ला क्या था, तीन चार चीज को नोट करके जाइएगा। एक फार्मर भी थे, एक गरीब फार्मर, पिसांत या शेयर क्रॉपर, जो भी रहे टिक करके आना है। यहाँ पर पिसांत वर्ड यूज हुआ है, पिसांत की जगह आपको चेंज करके फार्मर दिया जा सकता है या फिर शेयर क्रॉपर दिया जा सकता है, ठीक है। हड़बड़ाइएगा नहीं, ऑप्शन 2 को टिक करके आइएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर 24, who is Umberto Eco. ये अम्बर्टो इको जो है वो एक प्रोफेसर है जो नॉवेलिस्ट भी है, पांच पांच नॉवेल लिखे हैं, ठीक है। तो याद रखिएगा ऑप्शन 1 को टिक करके आना है।
अम्बर्टो इको कौन है? एक प्रोफेसर है या फिर एक नॉवेलिस्ट है जो कितना नॉवेल्स लिखा है? पाँच, ठीक है। आगे बढ़ते हैं लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर 25, Danny Casey was a player in the football team of dash, ठीक है। ये जो डेनी केसी है आप सभी को मैंने कराया था ना गोइंग प्लेसेस चैप्टर में, ये एक फुट-, फुटबॉल प्लेयर है। किस टीम से खेलते हैं? आयरलैंड से खेलते हैं। ऑप्शन जो वन है वो टिक करके आइएगा। आगे बढ़ते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर 26 की ओर। क्या है क्वेश्चन नंबर 26 में? What was Sophie's father keen to buy if Sophie ever came into money? अगर सोफी के पास पैसा आएगा तो सोफी के पापा क्या खरीदने की इच्छा रखते हैं? एक शानदार घर। ऑप्शन जो टू है वो करेक्ट आंसर है, डिसेंट हाउस। आगे बढ़ते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर 27 की ओर। क्वेश्चन नंबर 27 आप लोग देख सकते हैं, in which hour the prince the tiger king born? कौन से घंटे में, कौन से लग्न में ये जो टाइगर किंग जो है वो जन्म लिए था? आप सही पता है, in the hour of bull. In the hour of bull कहाँ है? ऑप्शन वन जो है वो टिक हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोग देख सकते हैं 28 क्वेश्चन में क्या पूछा गया है, let tigers be aware who said this. आप सही पता है, बाघ सावधान रहो, ये वाक्य जो किसने कहा था? द प्रिंस जंग जंग बहादुर या द महाराजा प्रतिबंधपुरम, जो आप सभी को जानते हैं, ये बाद में महाराजा प्रतिबंधपुरम होते हैं। आगे बढ़ते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर 29 की ओर। Why does Charlie want to visit Galsworth? Galsworth world of 1894 क्यों विजिट करना चाहता है? क्योंकि उसे मॉडर्न वर्ल्ड बिल्कुल भी पसंद नहीं है, वो एस्केप करना चाहता है, वो भागना चाहता है, तो to escape from the troublesome world को टिक करके आना है, टिक नहीं करके आना, ठीक है। हम तो टिक बोल रहे, टिक का ऑप्शन नहीं है, आपको कॉपी में लिखना होगा। जैसे मान लीजिए ग्रुप ए दीजिएगा, क्वेश्चन वन का आंसर दीजिएगा और बी लिखकर या ए लिखकर आपको पूरा तो लिख देना है, ठीक है। इस तरह का आंसर राइटिंग आप कीजिएगा। आगे बढ़ते हैं हम लोग क्वेश्चन थर्टी की ओर। क्वेश्चन थर्टी आप लोग देख सकते हैं दोस्तों, क्या पूछा गया है कि where did doctor Sadao meet Hannah. ये जो डॉक्टर सदाव है, हैना से कहां मिला था, ठीक है। हैना आप सही पता है, डॉक्टर सदाव बाद में वाइफ भी बनती है, पत्नी भी बनती है, लेकिन मिला कहां था? अमेरिका में। कहां मिला था? इन अमेरिका। ऑप्शन जो टू है वो करेक्ट आंसर है। आगे बढ़ते हैं हम लोग क्वेश्चन थर्टी वन की ओर। थर्टी वन में देख सकते हैं बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, द वुंडेड सोल्जर। आप सही पता है वो जख्मी सिपाही जो टॉम थे, जो, जिनका सत्रह साल उम्र हो रहा था, ठीक है, वो जो है कहां से बिलोंग करते हैं? क्योंकि उनका टोपी में लिखा हुआ था यूएस नेवी, जो अमेरिका से बिलोंग करते हैं, एक यूनाइटेड स्टेट का नौसेना है, ठीक है। याद रखते हैं हम लोग क्वेश्चन नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, थर्टी टू। थर्टी टू बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, लेकिन जो भी टिक किया है गलत टिक किया है, ठीक है। For how many years has the programme students on ice been operation? ये जो स्टूडेंट्स ऑन आइस प्रोग्राम है, आप सही पता है एक कैनेडियन था जिसका नाम था जियोफ ग्रीन, वो इस प्रोग्राम की लीड रोल कर रहे थे, अध्यक्षता कर रहे थे। वो प्रोग्राम कितने सालों के लिए चल रही थी आप सही पता है, सिक्स ईयर्स। थ्री को टिक करके आना, सिक्स ईयर्स, ठीक है। और इसी में तिसानी दोस्ती पार्ट थी ना, और तिसानी दोस्ती तीन ट्रांसपोर्ट का इस्तेमाल की थी, कार का, शिप का और एरोप्लेन का, ठीक है, याद करके जाइएगा। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री। थर्टी थ्री में क्या पूछा गया आप सभी को पता है कि अंटार्कटिका को कैसे डिस्क्राइब किया गया। अंटार्कटिका एक कंटिनेंट है जिसका डिस्क्राइब किया गया है, वो दुनिया का सबसे कोल्डेस्ट, सबसे ड्राइएस्ट और सबसे विंडीएस्ट कंटिनेंट है। ऑप्शन वन को टिक करके आना है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, थर्टी फोर।
The wise old owl advise Roger Skunk to go. अच्छा, ये जो वाइज आउल है वो रॉजर स्कंक को कहां जाने के लिए कहता है, ठीक है, वो हमेशा विजार्ड के पास जाने को कहता है। ऑप्शन जो 4 है वो करेक्ट आंसर है, ठीक है। Next question 35, Roger Skunk wanted to smell like. देखिए रॉजर स्कंक एक ऐसा जंतु था जिसका जो शरीर है उससे बहुत ज्यादा बदबू आती थी, और वो किसका स्मेल चाहता था, वो गुलाब की तरह महकना चाहता था। ऑप्शन जो 2 है वो करेक्ट आंसर है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, क्वेश्चन नंबर 36, by what name do some kids call mister Lamb. जो बच्चे हैं वो मिस्टर लैम को किस नाम से पुकारते थे, चिढ़ाते थे, टीज करते थे, लैमी लैम, लैमी लैम, ठीक है, इसको याद करके जाना है 1। आगे बढ़ते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, question number 37, James Roderick Evans was a dash. तो ये जो इवांस था, इवांस को हम लोग इवांस द ब्रेक के नाम से जानते हैं, ठीक है, जो 3 बार जेल से भागा था। तो एक जेल में रहने वाला कैदी था, एक प्रिजनर था, ठीक है, याद रखिएगा ये ऑफिसर नहीं था, जो भी किया वो गलत है, एक प्रिजनर था, एक कैदी था। ऑप्शन 1 जो है करेक्ट आंसर है। जेल से 3 बार भागा था, जिसके लिए इसे इवांस द ब्रेक के नाम से जाना जाता था। आगे बढ़ते हैं लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, क्वेश्चन नंबर 38, वही क्वेश्चन पूछ दिया कि Evans had escape from jail. Evans जो है वो कितनी बार जेल से भागा था, 3 टाइम्स। ऑप्शन जो 2 है वो करेक्ट आंसर है। चलिए आगे बढ़ते हैं लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, question number 39, where did Zitkala Sa hide herself. Zitkala Sa अपने आप को हाइड करके कहां छिपा के रखी थी, तो अपने आप को छिपा के रखी थी अंडर ए बेड। आप सही पता है जितकाला सा का जो हेयर है, बाल है, वो काटा जाने वाला था। जुडविन उसको वार्निंग भी दी थी तुम्हारा बाल काटा जाएगा, इसलिए वो अपने आप को कहां छिपा ली थी, बेड के नीचे। चलिए लास्ट क्वेश्चन देख सकते हैं, question number 40, what did the elderly man carry in the small packet for the landlord. आप सही पता है ये बामा वाला स्टोरी से है। इसमें बताया गया जो बुजुर्ग आदमी है वो कैरी करके एक स्मॉल पैकेट ले जा रहा था, उसमें क्या था, बड़ाई था, ठीक है। ये जो क्वेश्चन है 40, ये पिछले साल आर्ट्स वालों से पूछा गया था, ठीक है। अब हम लोग जो क्वेश्चन करने वाले हैं वो कॉमर्स और साइंस वाला करना है, लेकिन दोनों जो है तीनों स्ट्रीम्स आर्ट्स, साइंस और कॉमर्स, तीनों ये क्वेश्चंस को देख कर जाइएगा। हो सकता है आर्ट्स वाला को घुमा के साइंस में पूछा जाए, साइंस वाला को क्वेश्चन को आर्ट्स वाला से पूछा जाए, ठीक है, ऐसा भी हो सकता है। तो आप लोग बने रहिए। अब हम लोग नेक्स्ट 40 क्वेश्चन देखने वाले हैं जो पिछले साल जो है साइंस और कॉमर्स वालों से पूछे गए थे, ठीक है। अब जो हम लोग 40 क्वेश्चन देखने वाले दोस्तों वो साइंस और कॉमर्स वाले जो एग्जाम हुआ था उसको देखकर जाना है, ठीक है। ये भी आर्ट्स वाले देखकर जाइए क्योंकि हो सकता है साइंस और कॉमर्स वाला आप लोग को दिया जाए थोड़ा बहुत, ठीक है। और साइंस और कॉमर्स वाले आर्ट्स वाला को भी देखे जाइए, यानी 80 क्वेश्चंस को देखकर जाइए, आप लोग का रिवीजन हो जाएगा। और सबसे इंपॉर्टेंट बात, मेरा जो 300 वाला सीरीज है उसको देखकर जाइएगा, आपका MCQ लगभग लगभग वहीं से आएगा, ठीक है। और एग्जाम देने से पहले एक चीज याद रखिएगा, आवश्यक चीजें ले जाना चाहिए, जैसे एडमिट कार्ड हो गया, एक्स्ट्रा पेन लेकर जाना है, ठीक है। जैसे मान लीजिए कोई युद्ध लड़ने जा रहे हैं तो बंदूक दो को लेकर गए हैं लेकिन गोली ही नहीं लेके गए, तो कोई फायदा है ना, नहीं है ना। तो याद रखिएगा बंदूक यानी कलम लेके जाना है, लीड यानी तीन चार और पेन एक्स्ट्रा लेकर जाना है, क्योंकि वहां आपको बगल में कोई पेन देने वाला नहीं है, ठीक है। Black pen, blue ball pen आप लोग लेकर जाइएगा, साथ में दो चार पेन लेकर जाइएगा और एडमिट कार्ड लेकर जाना है। और सही सही सबसे पहले शांति से आप लोग को बैठना है एग्जाम हॉल में और एडमिट कार्ड से मिला मिला के रोल कोड लिखना है, रोल नंबर लिखना है, सेंटर कोड लिखना है, कॉलेज कोड लिखना है। ये नहीं कि कॉलेज कोड की जगह सेंटर कोड लिख दें, सेंटर कोड की जगह कॉलेज के कोड, ऐसा नहीं करना। उस टाइम हल्ला भी नहीं करना, शांति से बैठना है। अगर आपको नहीं आता है तो आप सीधा खड़ा हो जाइएगा, टीचर्स आके आपको सीधा बताएंगे, ठीक है, याद रखिएगा। वहां गड़बड़ी नहीं करना है। आंसर शीट को अच्छे से लिखना है। जैसे मान लीजिए तीस MCQ पहले लिखिएगा तो ग्रुप ए देखकर क्वेश्चन नंबर वन देखकर ऑप्शन मान लीजिए बी होगा तो बी लिखिएगा और पूरा ऑप्शन को लिख दीजिएगा, टाइम रहेगा तो अच्छे से दीजिएगा, ग्रुप वाइज लिखिएगा, सेक्शन वाइज लिखिएगा, ठीक है, हड़बड़ाना नहीं है। सबसे पहले एडमिट कार्ड को देखकर जो फॉर्मेलिटी होता है उसको पूरा कीजिएगा, roll code, roll number, centre code, college code, ये सबको अच्छे से भरना है, ठीक है। चलिए अब हम लोग 40 क्वेश्चन को बैक टू बैक करते हैं। क्या है क्वेश्चन देख सकते हैं। Notices in schools and colleges contain certain announcement for dash, ठीक है। तो notices in schools and colleges में जो दिया गया है वो अनाउंसमेंट किसके लिए होता है, आप सही पता, वो अनाउंसमेंट होता है स्टूडेंट्स के लिए, ठीक है। किसके लिए अनाउंसमेंट होता है? स्टूडेंट्स के लिए होता है। कहां के? स्कूल्स और कॉलेजेस के लिए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोग देख सकते हैं, नोटिसेस इशूड बाय गवर्नमेंट। देखिए वहां पे जो पहले जो क्वेश्चन किए थे आर्ट्स वाला का, उसमें बताया था notice issued by schools and colleges, तो वो था स्कूल या कॉलेज के नोटिस बोर्ड में। लेकिन यहाँ पे क्वेश्चन पूछा गया कि नोटिस जो है गवर्नमेंट जारी करती है, तो यहाँ पर ध्यान देखिएगा, स्कूल बोला है ना गवर्नमेंट बोला है। जब भी गवर्नमेंट नोटिस जारी करती है ना तो नोटिस बोर्ड में नहीं, सीधा कहां आता है? न्यूज़पेपर में आता है। तो ऑप्शन वन जो है वो करेक्ट आंसर है। आगे बढ़ते हम लोग क्वेश्चन नंबर थ्री की ओर। क्वेश्चन नंबर थ्री आप लोग देख सकते हैं, letters to the editor are written for. जब हम लोग लेटर्स टू द एडिटर लिखते हैं वो किसके लिए लिखते हैं? न्यूज़पेपर में छपने के लिए। तो option one is the correct answer, या फिर मैगजीन्स, ठीक है। आगे बढ़ते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, question number four. A formal letter, a formal letter पूछे या लेटर टू द एडिटर पूछे, जो औपचारिक पत्र होती है वो हमेशा सेंडर्स एड्रेस के साथ शुरुआत की जाती है। स्टार्ट किसके साथ की जाती है? सेंडर्स एड्रेस के साथ। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, question five. We should not include dash in report writing. हम लोग को इंक्लूड नहीं करना चाहिए रिपोर्ट राइटिंग में पर्सनल कमेंट्स को। किसको? निजी कमेंट्स जो होता है उसको हम लोग को ऐड नहीं करना चाहिए, इंक्लूड नहीं करना चाहिए रिपोर्ट राइटिंग में। आगे बढ़ते हैं लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, क्वेश्चन नंबर सिक्स। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि which one is a component of article writing. यहां पर कंपोनेंट पूछ दिया, यानी है, यानी मुख्य घटक है। तो मुख्य घटक क्या है? जब भी आर्टिकल लिखिएगा एकदम बोल्ड करके सबसे पहले आपको क्या देना होगा, उसका हेडिंग देना होगा या उसका टाइटल देना होगा। तो ऑप्शन जो थ्री है वो साफ पता चल रहा है वो कंपोनेंट है, इंपॉर्टेंट कंपोनेंट है। आगे बढ़ते हैं लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की और ये भी मेरा कराया हुआ है कि read the given extract and answer the questions. यहां पर जो बात किया जा रहा है कि फिशरमैन का बात किया जा रहा है कि फिशरमैन मछुआरे आप सभी जो है हम मत पहुंचाइए वेल मछली को, और जो लोग नमक इकट्ठा कर रहे हैं वो लोग नमक नमक इकट्ठा करना बंद कर दें और अपने घायल हाथों का उपचार करें, देखभाल करें। अब सभी को समझ में आ गया किस पॉइंट से लिया गया है।
कीपिंग क्वाइट से लिया गया है, जिनके कवि का नाम पूछा गया। Who is the poet of the given extract, दिया गया लाइन के कवि कौन है? तो ये लाइन तो आपको समझ में आ गया ना, किससे? कीपिंग क्वाइट से है, जिसके कवि का नाम है पैब्लो नेरुदा। क्लियर? आगे बढ़ते हैं लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, क्वेश्चन नंबर 8। अच्छा, इस एक्सट्रैक्ट में बताया गया कि फिशरमैन जो है वो क्या ना करे, तो क्या ना करे आप सही पता है, एक्सपेक्ट करता है कि आशा करता है कि फिशरमैन जो है वो हार्म ना पहुंचाए किसको, वेल मछली को। तो ऑप्शन जो 1 है वो करेक्ट आंसर है। आगे बढ़ते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की और क्वेश्चन नंबर 9 देख सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 9 में क्या पूछा गया, the man gathering salt would look at his, जो मैन है जो गैदरिंग सॉल्ट इकट्ठा कर रहे हैं वो किसकी देखभाल करेंगे, वो देखभाल करेंगे अपने घायल हाथों का। ऑप्शन जो 2 है करेक्ट आंसर है, हर्ट हैंड्स। आगे बढ़ते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर 10 की ओर। बहुत इजी क्वेश्चन है, मैंने बार बार कराया है। The person in the car beside the poetess, चलिए अब अच्छा लग रहा है, पोएटिस का इस्तेमाल यानी कवित्री, ठीक है, हर जगह पोएट पोएट इस्तेमाल होता है। यहाँ पोएटिस किया गया यानी कमला दास का बात किया गया है, तो कमला दास के जस्ट बगल में कौन बैठी हुई थी, तो उनकी मम्मी। ऑप्शन जो 4 है, her mother is the correct answer. आगे बढ़ते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर 11 की ओर। क्वेश्चन नंबर 11 में पूछा गया what kind of look do the faces and hair of the children give. तो यहाँ ये जो क्वेश्चन है एलिमेंट्री पॉइंट से हो सकता है, इससे आप लोग को क्वेश्चन पूछा भी जा सकता है या ना भी जा सकता है, ठीक है, तो ध्यान नहीं देना है इसको। जो है पेल फेसेस जो ऑप्शन जो 4 है वो करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर 12 की ओर। क्वेश्चन नंबर 12 देख सकते हैं, ये थोड़ा हटके इसको देख के जाइएगा। What makes of itself a cooling covert against the hot season, तो हॉट सीजन की बात करें, यहाँ पर ऑप्शन आपको टिक करके आना द क्लियर रील्स, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर 13 की ओर। क्वेश्चन नंबर 13 आप लोग देख सकते हैं, ठीक है, क्या पूछा गया, why was the road side stand built, ये जो रोड साइड स्टैंड है वो क्यों बनाया गया था, आप सही बताएं, दुकान बनाइए या ढाबा खोलिए तो पैसा कमाने के लिए खोलेंगे, तो ऑप्शन जो 3 है वो करेक्ट आंसर है, टू अर्न मनी, ठीक है। आगे बढ़ते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर 14 की ओर। 14 में देख सकते हैं ये question, what is aunt Jennifer doing with the wool, wool के साथ वो क्या कर रही है, वो कुछ बना रही है, वह एक वॉल पैनल बना रही है। ऑप्शन जो 1 है वो करेक्ट आंसर है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं लोग क्वेश्चन नंबर 15 की ओर। क्वेश्चन 15 आप लोग देख सकते हैं क्या पूछा गया है, for how many years did M M L serve the school, एक ही स्कूल में कितने सालों से एम एम एल जो है, जो फ्रेंच लैंग्वेज की टीचर वो सेवा कर रहे हैं, वो 40 सालों से। ऑप्शन जो 4 है वो करेक्ट आंसर है। आगे बढ़ते हैं लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। What did M M L say about French language in the lesson, ये जो फ्रेंच लैंग्वेज के बारे में एम एम एल ने कौन कौन सी बातें बताई थी, दुनिया के सबसे खूबसूरत लैंग्वेज है, क्लियरेस्ट लैंग्वेज है और लॉजिकल लैंग्वेज, यानी ऑल ऑफ these जो है वो करेक्ट आंसर है। आगे बढ़ते हैं लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन है 17, where has Saheb and his family come from, Saheb और उनका जो परिवार है वो कहां से उठकर आया था, वो ढाका से आया था जो बांग्लादेश में है। कब उठकर आया था कमेंट कीजिएगा। और अभी रहता कहां है, सीमापुरी में रहता है। साहेब का पूरा नाम आपको जान के जाना है और साहेब का पूरा नाम का अर्थ आप लोग को जान के जाना है। Which city is famous for glass bangles, कौन सा सिटी जो है ग्लास बैंगल्स के लिए फेमस है, तो आप सही पता फिरोजाबाद, ठीक है, जहां से मुकेश रहते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। वही पूछा गया मुकेश जो है वो क्या बनना चाहता है, वांट टू बिकम, क्या बनना चाहता है, एक मोटर मैकेनिक बनना चाहता है, एक कार ड्राइवर बनना चाहता है। ऑप्शन जो 4 है वो करेक्ट आंसर है। आगे बढ़ते हैं लोग क्वेश्चन नंबर 20 की ओर। क्वेश्चन नंबर 20 देख सकते हैं, पूछा गया what according to author what was the garbage for the children. देखिए यहां पर क्वेश्चन घूम गया ना, ये सब थोड़ा सा देख कर जाना है। पहले जो क्वेश्चन पूछा गया था, जो गार्बेज है, जो कुछ कूड़ा कचरा है, वो गार्जियन के लिए क्या था, वो मींस ऑफ सर्वाइवल था। लेकिन चिल्ड्रन के लिए क्या है, चिल्ड्रन के लिए एक वंडर है, एक आश्चर्य का पैकेट है, ठीक है। याद कर लीजिए ऑप्शन जो फोर है वो करेक्ट है। चिल्ड्रन पूछेगा तो ए वंडर, पेरेंट्स पूछेगा तो आप लोग क्या कीजिएगा, मींस ऑफ सर्वाइवल, इसको दिमाग में लेकर जाना है, ठीक है। आगे बढ़ते हम लोग क्वेश्चन नंबर 21 की ओर। क्वेश्चन 21 आप देख सकते हैं क्या पूछा गया, for how many years had the author taught in high school in Yakima. तो हाई स्कूल जो है याकिमा वो कितने सालों से वो पढ़ा रहे हैं, तो आपको सही पता है इसका दो साल जो है करेक्ट आंसर होगा, option one is the correct answer, ठीक है। आगे बढ़ सकते हैं हम लोग question number 22, in the peddler's view what does the world look like. मैंने बताया था पेडलर अपने आप को क्या समझता था, एक फिलोसोफर, और वो रैट ट्रैप बेचता था, तो पूरा दुनिया उसको किस तरह लगती थी, एक रैट ट्रैप की तरह, एक चूहेदानी की तरह, ठीक है। चलिए इसको भी करके जाना है। हाउ मेनी डेलीगेट्स, यहाँ पे डेलीगेट्स पूछा है, participated in December 1916 annual convention of Indian National Congress held Lucknow. तो यहां से आप बहुत सारे क्वेश्चंस करके जा सकते हैं कि लखनऊ का जो एनुअल कन्वेंशन हुआ था वो कब हुआ था, 1916 में, ठीक है। किस पार्टी का हो रहा था, इंडियन नेशनल कांग्रेस पार्टी का। कहां हुआ था, लखनऊ। कितना डेलीगेट्स जो है वो पार्टिसिपेट किए थे, ये आपसे क्वेश्चन पूछा गया, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा 2301, यानी option two is the correct answer, ठीक है। आगे बढ़ते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर 24 की ओर। क्वेश्चन 24 आप लोग देख सकते हैं, which game did the peddler and the old man, यानी क्रॉफ्टर, पेडलर और क्रॉफ्टर जो है वो कौन सा गेम खेले थे, आप सही पता है मोजोलिस, यानी टू जो है वो करेक्ट आंसर है। आगे बढ़ते हैं हम लोग क्वेश्चन 25 की ओर। 25 आप लोग देख सकते हैं, पेन केक जो ब्रांड नेम था, किसका ब्रांड नेम था, मेकअप मटेरियल का, ऑप्शन जो टू है वो करेक्ट आंसर है, ठीक है। 26 नंबर क्वेश्चन हम लोग जाएंगे आगे कि who has written the novel the name of the rose, बहुत ही फेमस नॉवेल था the name of the rose. ये जो राइटर है पांच पांच नॉवेल लिखा था, ठीक है, जिसमें ये जो है बहुत ही फेमस हुआ था। तो ये राइटर और कोई नहीं अम्बर्टो इको है, जो मैंने बताया था पांच पांच नॉवेल लिखे थे, जो एक प्रोफेसर या नॉवेलिस्ट थे, और नॉवेल का नाम था the name of the rose. आगे बढ़ते हम लोग क्वेश्चन नंबर 27 की ओर। क्वेश्चन नंबर 27 आप देख सकते हैं जो सोफी और उनका जो परिवार है, सोफी और उसका जो परिवार है वो किस गेम का फैन है, तो आप सही पता है वो किस गेम का फैन है, फुटबॉल। और एक आयरिश प्लेयर जो है डेनी केसी उनका जो दीवाना है। वही क्वेश्चन पूछा गया। नेक्स्ट क्वेश्चन कि which country did Danny Casey play for, Danny Casey जो किस टीम से खेलते थे, आयरलैंड से। ऑप्शन जो फोर है वो क्लियर हो गया। आगे बढ़ते हम लोग 29 नंबर क्वेश्चन देख सकते हैं क्या पूछा गया, who is the tiger king. ये जो टाइगर किंग है वो कहाँ के महाराजा है भाई, वो महाराजा है प्रतिबंधपुरम के। ऑप्शन जो वन है वो करेक्ट आंसर है। आगे बढ़ते हम लोग क्वेश्चन नंबर थर्टी की ओर। क्वेश्चन थर्टी आप लोग देख सकते हैं, in which hour was the prince of the tiger king born. जो टाइगर किंग जो प्रिंस है वो किस लग्न में काम किया था, देख सकते हैं साइंस और कॉमर्स और आर्ट्स वाला जो क्वेश्चन है एक दो दो चार जो है वो मैच भी करता है, तो ठीक है, तो यहां मैच किया है, लेकिन आर्ट्स वाला क्वेश्चंस कॉमर्स और साइंस से अलग रहता है, दो चार क्वेश्चन मिल सकता है, ठीक है। तो लेकिन तैयारी जो मस्त करके जाइएगा, एकदम जबरदस्त तरीके से करके जाइएगा, आशा करते हैं आप लोग एकदम फोड़ कर आइएगा, ठीक है, क्योंकि तैयारी तो आप सभी का मस्त है।
In which hour was the prince the tiger king born? तो किस लग्न में जन्म लिए थे? In the hour of bull में। ऑप्शन जो वन है वो करेक्ट आंसर है। आगे बढ़ते हम लोग क्वेश्चन नंबर 31 की ओर। Who had sent the first day cover, किसने भेजा था, कब भेजा था, ये सब करके जाइएगा। कुछ भी क्वेश्चन जो है डाउट जो वो क्लियर करके जाइएगा। तो फर्स्ट डे कवर जो है वो किसने भेजा था? वो सैम ने भेजा था। किसको भेजा था? चार्ली को भेजा था। कब भेजा था वो आप लोग कमेंट कीजिएगा। आगे बढ़ते हम लोग क्वेश्चन 32 की ओर। Who was Sam in the third level? The third level story में सैम कौन है? तो एक साइकिलिस्ट है और चार्ली का फ्रेंड है। तो चार्ली के बीबी का नाम भी लुइसा याद करके जाइएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, question number 33। How many time zones did Tisani Doshi cross? यहां पर पूछा गया कितना टाइम जोन्स को क्रॉस की थी तिसानी दोषी, तो 9 टाइम जोन्स को, 6 चेक पॉइंट्स को, 3 बॉडीज ऑफ वाटर को। और तिसानी दोषी जो है तीन तीन ट्रांसपोर्ट का इस्तेमाल की थी, 100 घंटा का ट्रेवल करके अंटार्कटिका पहुंची थी, याद करके जाइएगा। और उस जहाज का नाम द एकेडमिक सोकल स्काई को भी याद करके जाना है, ठीक है। तो which programme was headed by Canadian Geoff Green? किस प्रोग्राम की अध्यक्षता कर रहे थे जियोफ ग्रीन जो कैनेडा से थे, कहां से थे? कनाडा, ठीक है। और ये जो प्रोग्राम का नाम था स्टूडेंट्स ऑन आइस प्रोग्राम करके जाना है। आगे बढ़ते हम लोग क्वेश्चन 35 की ओर, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हुआ डॉक्टर सदाओ। तो डॉक्टर सदाओ जो है वो एक जापानीज डॉक्टर थे जो 22 साल की उम्र में अमेरिका गए थे सर्जरी और मेडिसिन सीखने, वहां से हेना को लेकर आए शादी करके, ठीक है। आगे बढ़ते हम लोग क्वेश्चन 36 की ओर। To whom did Roger Skunk go to his problem? जब भी रोजर स्कंक को प्रॉब्लम होता था वो किसके पास जाता था? एक वाइज आउल के पास जाता था, याद रखिएगा। और ये वाइज आउल उसको भेजता कहां था? विजार्ड के पास, ठीक है। आगे बढ़ते हैं हम लोग क्वेश्चन 37 की ओर। क्वेश्चन 37 में पूछा गया where did Roger Skunk find the rest 3 pennies, ठीक है। बाद का जो 3 पैसा है वो उनको कहां मिलता है? तो याद रखिएगा इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option number 4, from a magic well. आगे बढ़ते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर 38 की ओर। How old is Derry? याद करके जाइएगा मिस्टर लैम और डेरी से क्वेश्चन पूछा जा सकता है। यहाँ पर डेरी से पूछा गया कि डेरी का उम्र कितना है, 14 इयर्स। ये जो डेरी है इसका क्या प्रॉब्लम है? इसका आधा जो फेस है वो एसिड से जल चुका है। आगे बढ़ते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर 39 की ओर। क्वेश्चन 39 देख सकते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि what did mister Lamb make apples. ये मिस्टर लैम अपने गार्डन में तो एप्पल्स उगाते थे, छड़ी और सीढ़ी के माध्यम से वो एप्पल तोड़ते थे और तोड़ने के बाद उसका क्या बनाया करते थे? जेली बनाया करते थे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं लास्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 40, who was Annan. Annan कौन? आप सही पता है, बामा का एल्डर ब्रदर है जो उसको सजेस्ट करता है कि हम लोग जो है लो कास्ट से बिलोंग करते हैं, अगर हम लोग को बड़ा कास्ट का इज्जत चाहिए, मान चाहिए, सम्मान चाहिए तो तुमको पढ़ना होगा। बाद में बामा पढ़ती है और क्लास में फर्स्ट लाती है, उसका बहुत सारा फ्रेंड्स जो है वो दोस्त हो जाता है, ठीक है। आप लोग का बेस्ट ऑफ लक एकदम फोड़ कराइएगा आर्ट्स वाले, ठीक है, और कॉमर्स और साइंस एकदम ताबड़तोड़ तरीके से मेहनत कीजिए, ठीक है। बस एग्जाम जो आप जा रहे हैं ना देने, आप लोग दो चार चीज लेकर जाइएगा साथ में, ठीक है। एक पानी का बोतल ले लीजिएगा और थोड़ा सा पैसा भी रखिएगा। और एग्जाम सेंटर से पहले आपको पहुंचना है, 40 मिनट पहले पहुंचिए, आधा घंटा पहले पहुंचिए, लेकिन पहले पहुंचिएगा क्योंकि ट्रैफिक जाम हो सकती है, फाटक बंद हो सकती है, ठीक है। मैं ये सारे बता रहा हूं क्योंकि बहुत सारे बच्चे को प्रॉब्लम्स होता है। तो एग्जाम जो है एग्जाम टाइमिंग से पहले पहुंच जाइएगा, एक घंटा पहले भी पहुंच जाइएगा ना तो एक सुकून मिलता है, एक टेंशन फ्री होता है। तो एग्जाम सेंटर सबसे पहले पहुंचिए, एडमिट कार्ड लेकर जाना है। क्या लेकर जाना है? एडमिट कार्ड एकदम लेकर जाना है, साथ में एक्स्ट्रा पेन लेकर जाना है और एडमिट कार्ड को देखकर एकदम शांति से आराम से रोल कोड को भरना है, हड़बड़ाना नहीं है, रोल नंबर को भरना है। सेंटर कोड की जगह कॉलेज कोड मत लिखिएगा, कॉलेज कोड की जगह सेंटर कोड नहीं लिखना है। नहीं समझ में आ रहा खड़ा हो जाइएगा वहां पे आराम से, वहां कोई भी टीचर्स को बुला के आप पूछ सकते हैं या फिर छोड़ दीजिएगा, टीचर्स बाद में आपको हेल्प करेंगे, लेकिन गलत नहीं भरना है। अगर अच्छे से अगर आप नहीं भरिएगा ना तो आपका तो वहीं पर तो रिजल्ट जो है खराब हो सकता है। इसलिए आप पेज को भरने से पहले जितना भी चीज है, इंफॉर्मेशन चीजें हैं, वो लिखना है अच्छे से, अपने नाम को, रोल कोड को, ठीक है, सेंटर कोड को, कॉलेज कोड को एकदम सही सही भरना है। उसके बाद आराम से शांति से आप लोग एग्जाम देने बैठिएगा। जैसे क्वेश्चन पेपर मिल जाएगा आप सभी को, आराम से हड़बड़ाना नहीं है, ग्रुप वाइज लिखना है। थर्टी MCQ क्वेश्चन लिखना है तो थर्टी MCQ क्वेश्चन को कैसे लिखना है, मान लीजिए ग्रुप ए में थर्टी क्वेश्चन है तो ग्रुप ए हेडिंग दीजिएगा। उसके बाद क्या कीजिएगा, क्वेश्चन वन लिखिएगा, उसका आंसर देके मान लीजिए ऑप्शन बी तो ऑप्शन बी लिखिएगा, उसके बाद ऑप्शन बी को लिख दीजिएगा, टाइम रहेगा तो, ठीक है। इस तरह करके आपको लिखना है, ठीक है, आराम से लिखिएगा। उसके बाद ग्रुप बी लिखिएगा, उसके बाद ग्रुप सी लिखिएगा, इस तरह करके आपको लिखना है। और सब क्वेश्चन का आंसर लिख के आना है। मान लीजिए कोई आंसर आपको नहीं हो रहा है तो दो चार जो लाइंस भी आपको लिख कर आना है, खाली छोड़ने से कोई नंबर नहीं देता है। और आप लोग तो बहुत पढ़े हैं, ठीक है, स्टोरी के बारे में कुछ ना कुछ तो पता होगा ही, आपको लिखकर आना है तो लिखकर आना है, ठीक है। और एक एक चीज याद रखिएगा, मान लीजिए किसी सेशन में जो है ग्रुप में आपको आठ क्वेश्चन दिया गया तो आप आठ नहीं लिखिएगा। मान लीजिए आठ में से आपको छह लिखना है तो आप छह लिखिएगा। कुछ कुछ बहादुर स्टूडेंट्स होते हैं जो आठ के आठ लिख कर आ जाते हैं, ऐसा नहीं करना है। आठ क्वेश्चंस में आपको छह क्वेश्चंस लिखना है, और वो कौन सा छह लिखना है जो आपको अच्छी तरह से आता है, उन छह क्वेश्चंस का आंसर आपको देना है। ये नहीं कि सब लिख कर आ जाएंगे, पेज भर के आ जाएंगे, ऐसा नहीं करना है। जो इंफॉर्मेशन है, जो आपसे बात किया गया वो लिखिएगा। अगर क्वेश्चन बोलेगा आंसर एनी सिक्स, कितना लिखना है, आंसर एनी सिक्स, और क्वेश्चन आपको दिया गया आठ, तो आपको बहादुर नहीं बनना है, आपको उन आठ में छह ही क्वेश्चंस का आंसर लिखना है, अच्छे से लिखना है, टू द पॉइंट लिखना है, ठीक है। अगर किसी क्वेश्चन का आंसर नहीं जान रहे तो हड़बड़ाना नहीं है, और टाइम का आप लोग को ध्यान रखना है, ठीक है। वॉच लेकर जाइएगा, एक घड़ी लेकर जाइएगा, स्मार्ट वॉच मत लेकर जाइएगा, ठीक है, एक सिंपल सा घड़ी लेकर जाइएगा। टाइम मैनेज को ध्यान से रखिएगा, जैसा जैसा टाइम होगा, मान लीजिए बड़ा क्वेश्चन लिख रहे हैं, एक क्वेश्चन में ज्यादा टाइम लगा दे रहे हैं, तो देख लीजिए आपके पास टाइम नहीं है तो आंसर को शॉर्ट कीजिएगा थोड़ा सा, लेकिन सारे क्वेश्चंस का आंसर आपको लिख कर आना है तो लिख कर आना है, ठीक है। ये सारे इंफॉर्मेशन टिप्स आप साथ में लेकर जाइएगा, और कुछ भी हो जाए क्वेश्चन आंसर को छोड़ना नहीं है, आपको लिख कर आना है। और MCQ में गड़बड़ी नहीं करना चाहिए, ठीक है। आप लोग MCQ एकदम हड़बड़ाइएगा नहीं, देखिएगा क्वेश्चन में नॉट बोला है कि नहीं, या आप लोग सोचिएगा नॉट है टिक मार देते ये एकदम हड़बड़ा, अच्छे से क्वेश्चन को रीड कीजिएगा, क्योंकि MCQ में तीस का तीस आपका उठ सकता है, आसानी से उठ सकता है। तो ये सारे इंफॉर्मेशन टिप्स आप साथ में ले जाइएगा। एडमिट कार्ड और पेन अभी रख लीजिए साथ में, एक पेन नहीं चार चार पेन रख लीजिए, ठीक है। मान लीजिए कोई युद्ध लड़ने जा रहे हैं, बंदूक लेकर जा रहे हैं, तो साथ में गोली भी तो लेकर जाना है ना, तो बंदूक के साथ लीड यानी दो चार आपको कलम लेकर जाना है। तो बेस्ट ऑफ लक, एकदम फोड़ कराइए, तबाही मचा कराइए, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट एग्जाम के लिए, ठीक है।